बच्चों, हिंदी के पिछले वीडियो में हमने हर्ष ई कर की मात्रा से बनाई गई कुछ शब्द को पढ़े थे और उन शब्द को हमने बहुत अच्छे से सीखे भी थे। और आज के वीडियो में हम हर्ष ई कर से बनाए गए कुछ वाक्य पढ़ेंगे और उन वाक्य को भी हम लोग बहुत अच्छे से सीखेंगे, बहुत मज़ा आने वाला है, ठीक है? तो चलिए अब हम लोग पढ़ना स्टार्ट करते हैं। हम लोग जिस चैप्टर को पढ़ेंगे उस चैप्टर का नाम है रिमझिम बारिश, ठीक है? दौ में हर्षीकर नौ दिन, नौ में हर्षीकर कौलो निकल, औ में आकर यौ में आकर आया, दिन निकल आया। बौ में आकर दौलो बादल, घ में हर्षीकर रौ घिर, औ में आकर ए आए, बादल घिर आए, दिन निकल आया, बादल घिर आए। र में हर्षीकर मौ रिम, झ में हर्षीकर मौ झिम, रिम झिम। ब में आकर र में हर्षीकर सौ, बारिश आ गई, औ में आकर आ ग ई गई, रिमझिम बारिश आ गई। नौ में हर्षीकर सौ निशा, ई धर इधर, औ में आकर आ, दिन निकल आया, बादल घिर आए, रिमझिम बारिश आ गई, निशा इधर आ। क्या आपको यहाँ तक बहुत अच्छे से समझ आ गई? वेरी गुड। अब हम लोग आगे पढ़ते हैं। आप कोशिश करना ध्यान से पढ़ने का, ठीक है? मेरे साथ साथ कोशिश करना ध्यान से पढ़ने का। चौ में हर्षी कर, रौ में हर्षी कर, यौ में आकर चिड़िया, कौ में आकर का, दौ में आकर नौ में आकर दाना, लौ में आकर ला, चिड़िया का दाना ला। दौ में हर्षी कर सौ में आकर दिशा, गौ में हर्षी कर लौ में आकर सौ ग्लास, रौ ख रख कौ र कर, दिशा ग्लास रख कर। कौ में हर्षी कर सौ किश, मौ में हर्षी कर सौ मिस, नौ में हर्षी कर कौ में आकर लौ निकाल, किशमिश निकाल, चिड़िया का दाना ला, दिशा गिलास रख कर किशमिश निकाल। समझ आया? आगे पढ़ते हैं। फौ में हर्षी कर और फिर, सौ में हर्षी कर तो में आकर रौतार, फिर सितार, हर्षौ ठौ में आकर ठा, उठा कौर कर, उठा कर, फिर सितार उठा कर। फिर से हम ये पूरे लाइन को पढ़ते हैं। चिड़िया का दाना ला, दिशा गिलास रख कर, किशमिश निकाल, फिर सितार उठा कर। बौ जौ में आकर बजा, व में हर्षी कर जय विजय, डौ में आकर कौ में हर्षी कर यौ में आकर डाकिया, औ में आकर यौ में आकर आया, थौ में आकर था, विजय डाकिया आया था। डाकिया उसे कहते हैं जो लेटर को लेके आता था, ठीक है।
देखो, जैसे आज के ज़माने में अगर हम लोग को किसी से बात करना होता है तो हम लोग फ़ोन से बात कर लेते हैं, बट पुराने समय में ऐसा नहीं होता था। पुराने समय में हम लोग ख़त लिखते थे, ठीक है? तो वही ख़त को डाकिया, एक डाकिया होता था जिसे हम लोग इंग्लिश में पोस्टमैन कहते हैं, तो वो पोस्टमैन आकर उस ख़त को पहुंचाता था घर पर। तो यहाँ पे लिखा हुआ है, विजय डाकिया आया था, कौमे हर्षीकर सौ कौमे आकर, किसका? पत्र पत्र, लौ में आकर यौ में आकर, लाया था में आकर था, किसका पत्र लाया था? पत्र का मतलब होता है लेटर, तो किसका पत्र लाया था? डॉ में आकर, कौ में हर्षीकर, यौ में आकर, डाकिया, सौ में हर्षीकर, मौर सिमर, कौ में आकर का, पत्र पत्र, लौ में आकर यौ में आकर, लाया था में आकर था, डाकिया सीमर का पत्र लाया था। यहाँ से पढ़े फिर शुरू से, चलो आप ध्यान से पढ़ना। चिड़िया का दाना ला, दिशा ग्लास रख कर किशमिश निकाल, फिर सितार उठाकर बजा। विजय डाकिया आया था, किसका पत्र लाया था? डाकिया सीमर का पत्र लाया था। आगे पढ़ते हैं। पत्र पत्र, कौ में आकर का, लौ में हर्षी कर, फौ में आकर, फौ में आकर, लिफाफा। लिफाफा का मतलब होता है एनवेलप, जिसके अंदर लेटर रहता है। डाकिया सीमर का पत्र लाया था, पत्र का लिफाफा लौ में आकर लौ लाल, था में आकर था, लाल था। हमने पूरे चैप्टर को बहुत अच्छे से पढ़ लिया और इसमें बहुत सारे ऐसे शब्द थे जो हर्षीकर से शुरू होते थे। बच्चों, एक बार फिर से रिवीजन कर लेते हैं ताकि आपको बहुत अच्छे से ये समझ में आ जाए। दिन निकल आया, बादल घिर आए, रिमझिम बारिश आ गई, निशा इधर आ, चिड़िया का दाना ला, दिशा गिलास रख कर किशमिश निकाल, फिर सितार उठाकर बजा। विजय डाकिया आया, विजय डाकिया आया था, किसका पत्र लाया था? डाकिया सीमर का पत्र लाया था, पत्र का लिफाफा लाल था। तो बच्चों, ये था पूरे चैप्टर का एक्सप्लेनेशन। आपको कैसा लगा हर्षिकर की मात्रा से बनाए गए वाक्य को पढ़कर? क्या आपको समझ आई? आप प्लीज़ मुझे बताइएगा, ठीक है? और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना। जल्द ही मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।